तो दोस्तों मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आप एक जियो के रिटेलर हैं और किसी भी कंपनी के सिम को अगर जियो में पोर्ट करते हैं या एमएनपी करते हैं तो उसका डेट जो है एक जुलाई से बढ़ा दिया गया है। तो कितना तारीख तक बढ़ाया गया है और उसमें आप कितना एफआरसी डाल सकते हैं और कितना आपको कमीशन मिलेगा, तो सारी जानकारी इस वीडियो में देंगे। तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल में कर दीजिए लेटेस्ट वीडियो इसी तरह के सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए बिना टाइम गवाए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर जियो ने 1 जुलाई से 31 जुलाई तक MNP Date बढ़ा दिया गया है। आप किसी भी कंपनी के सिम को जियो में आप पोर्ट कर सकते हैं, एमएनपी कर सकते हैं। यहाँ पर 31 जुलाई तक का डेट बढ़ा दिया गया है और यहाँ पर अगर आप एमएनपी करते हैं तो आपको उसी टाइम एफआरसी डालना होगा 399। जो पहले एफआरसी था 399, तो आपको वही एफआरसी डालना है। यहाँ पर एफआरसी में कोई चेंजेस नहीं किया है। आपको यहाँ पर छप्पन दिन का अनलिमिटेड कॉलिंग और डेढ़ जीबी डेटा पर डे देगा। तो यहाँ पर एफआरसी प्लान में कोई चेंज नहीं किया है। अगर आपका कमीशन में कोई चेंज किया है तो आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर से संपर्क करके बात कर सकते हैं, क्योंकि आपका यहाँ हर सर्कल के हिसाब से आपको कमीशन दिया जा रहा है। जहाँ पर अगर ज़्यादा एमएनपी होता है, जियो में ज़्यादा कस्टमर एमएनपी कराते हैं, तो वहाँ पर आपको कम कमीशन मिल सकता है। अगर आपके सर्कल में कम एमएनपी होता है तो आपको वहाँ पर ज़्यादा कमीशन मिल सकता है। तो चलिए हम दो चार कमीशन आपको बताते हैं कि कितना कमीशन आपको मिल सकता है, कितना कितना। तो आप अपने हिसाब से अपने डिस्ट्रीब्यूटर से बात कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप किसी भी कंपनी के सिम को जियो में पोर्ट या एमएनपी करते हैं और उसी टाइम अगर तीन सौ निन्यानवे रुपया का एफआरसी डालते हैं तो यहाँ पर आपको हाईएस्ट कमीशन मिल सकता है, वो है चार सौ पाँच रुपया। और जो आपका लोएस्ट कमीशन रहेगा वो तीन सौ पचास रुपया तक का आपको कमीशन मिल सकता है, आपके सर्कल के हिसाब से है। तो यहाँ पर आपका चार सौ पाँच रुपया है, उसके बाद चार सौ रुपया है, उसके बाद आपका तीन सौ अस्सी रुपया है, उसके बाद आपका तीन सौ पचास रुपया है। तो इसीलिए आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर से बात करके ही एमएनपी करेंगे और अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हैं। तो हमारी ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताएं और जियो से रिलेटेड इसी तरह के कोई भी जानकारी चाहिए तो हमें नीचे कमेंट करना ना भूलें, हम आपकी पूरी मदद करेंगे। और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल में कर दीजिए लेटेस्ट वीडियो इसी तरह के सबसे पहले देखने के लिए।